क्या आपने कभी ये सोचा है कि जब एक समुदरी जहास लगातार कई दिनों तक समुदर में ट्रैवल करता है तब उसमें पानी की स्प्लाई कहां से होती है मतलब उसमें पानी आता कहां से है अगर हम पानी को पहले से स्टोर करके रखने की बात करें तो भी एक समुदरी जहास में अलिम्टेड पानी स्टोर नहीं किया जा सकता हाला कि बहुत सारा पानी पहले से स्टोर किया भी जाता है लेकिन फिर भी एक समुदरी जहास के लिए पानी का दूसरा में सोर्स खुद समुदर ही होता है दरसल हर समुदरी जहास के अंदर एक evaporator लगा होता है और यही evaporator समुदर के खारे पानी को distillation के process की मदद से बिलकुल साफ पीने लाइक पानी में बदल देता है